बहुत सारे कार्य ऐसे होते हैं जिनमें हम बड़ी जल्दी सफल हो जाते हैं। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि वो कार्य हमने अपने पूरे मनोयोग से किए होते हैं। जहां आपको सफलता मिली है वहां पर आपने पूरा दिलो दिमाग लगाया होता है। पढ़ाई भी ऐसी है, अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं तो उसको पूरे मनोयोग से करिए। ऐसे करिए कि एक कंटेंट को हमें एक ही बार ऐसे पढ़ना है कि उसको जिंदगी में कभी दोबारा पढ़ने की जरूरत ही ना पड़े। पूरा पाठ्यक्रम अगर आपने पूरे मनोयोग से दिल लगा के एक बार अच्छे से तैयार कर लिया, वही पाठ्यक्रम आपको सफलता दिला देगा, चयन दिला देगा। चयनित होने के लिए बातों से नहीं, रातों से लड़ना पड़ता है। यह समय है, माना कि वैकेंसी नहीं आ रही है तो परेशान नहीं होना है। कुशल मछुआरा जो होता है वो क्या करता है, जब सुनामी आती है या समुद्र में तूफान आता है तो वो खाली समय में अपना नेट रिपेयर करता है। यह वह समय है जब आप अपने कमजोर पक्षों पर काम करिए। आपके पाठ्यक्रम में जो चीजें ऐसी हैं जो आपको कमजोर लगती हों, उन पर आप जबरदस्त काम करिए, क्योंकि यही जो आप कार्य करेंगे, यही धीरे धीरे जो आप अपना नेट रिपेयर करेंगे, यही आपको सफलता की ओर ले जाएगा। हवाई जहाज जब तेज उड़ान भरता है उससे पहले उसको जमीन पकड़कर बहुत तेज दौड़ना पड़ता है। इसका मतलब वो जमीन पर भी रहता है और पूरी ऊर्जा से दौड़ता भी है, और जब पूरी ऊर्जा से वो दौड़ता है तभी फिर वो टेक ऑफ कर पाता है। तो आप भी अपने लक्ष्य को टेक ऑफ तभी कर पाएंगे जब आप जमीन पकड़ के पूरी ईमानदारी से, पूरी प्रतिबद्धता से और पूरी एकाग्रता से अपने आप को, अपनी किताबों को समर्पित कर दें। किताबों से मोहब्बत कर लो मेरे यारो, केवल यही है जो अपनी बातों से पलटा नहीं करती। जितना किताबों के आसपास रहेंगे ना, उतना ही किताबें आपके आसपास रहेंगी, उतना ही कंटेंट आपके मन मस्तिष्क में सहज रहेगा। और एक बार जीवन में एक बार अगर आपने पूरी एकाग्रता से मेहनत कर ली छह सात महीने ना, आपका पूरा जिंदगी बदल के रख देगा। ये मेरा आपसे वादा है, एक बार करके तो देखिए। ये जीवन है साहब, जब तक उलझेंगे नहीं, जब तक सुलझेंगे नहीं, जब तक बिखरेंगे नहीं, जब तक निखरेंगे नहीं। यही आपके निखरने का समय है। समर्पित कर दीजिए अपने आप को, सफलता आपके कदम चूम लेगी।